हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे क्लास सिक्स का सोशल साइंस Chapter 9 का सारांश और उसके कुछ प्रश्नों के उत्तर, जिसका शीर्षक है आजीविका। बच्चों, इस पाठ की शुरुआत हम यहाँ से करेंगे। गांव की तुलना में शहर का आकार काफी बड़ा होता है। गांव की आबादी अगर हजारों में होती है तो शहर की आबादी लाखों में होती है। कई बड़े शहरों की आबादी तो करोड़ों में भी हो सकती है। शहर जिस स्थान पर लोगों का मुख्य पेशा खेती बाड़ी नहीं होता है उसे शहर कहते हैं। कृषि उत्पादन के लिए शहर को गांव पर निर्भर रहना पड़ता है। शहर में पेशों की एक लंबी लिस्ट बन सकती है। शहर के बहुत ही कम लोग एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन हर व्यक्ति के काम के कारण दूसरों का जीवन सरल बनता है। शहर में पाए जाने वाले प्रत्येक व्यवसाय का वर्णन मुश्किल है, लेकिन कुछ सरलीकरण तो किया ही जा सकता है। शहर के कुछ पेशे के बारे में नीचे दिया गया है। सरकारी नौकरी। शहर में कुछ लोग सरकारी नौकरी करते हैं। इनमें से कुछ केंद्र सरकार के लिए तो कुछ राज्य सरकार के लिए काम करते हैं। सरकारी नौकरी में कई स्तर होते हैं। सबसे शिखर पर अधिकारी आते हैं, उनके बाद क्लर्क होते हैं, सबसे नीचे चपरासी, ड्राइवर, रसोइया, माली इत्यादि होते हैं। सरकारी नौकरी के लाभ। सरकारी नौकरी अस्थायी होती है। इसका मतलब है कि सरकारी कर्मचारी इस बात के लिए निश्चिंत रहता है कि वो रिटायरमेंट होने तक नौकरी करता रहेगा। सरकारी नौकरी में वेतन नियमित रूप से मिलता है। वेतन के अलावा और भी कई सुविधाएं मिलती हैं। छुट्टियां। सरकारी नौकरी में त्योहारों और राष्ट्रीय छुट्टियां पर छुट्टी मिलती है। अधिकतर दफ्तरों में रविवार को साप्ताहिक छुट्टी होती है। कुछ दफ्तरों में तो शनिवार को भी छुट्टी मिलती है। इन छुट्टियों के अलावा सरकारी कर्मचारी किसी व्यक्तिगत जरूरी के लिए भी छुट्टी ले सकते हैं, जैसे बीमार होने पर। ऐसी छुट्टी लेने पर वेतन भी नहीं कटता है, लेकिन ऐसी छुट्टी के लिए एक साल में दिनों की संख्या निर्धारित होती है। स्वास्थ्य सुविधाएं। सरकारी कर्मचारी को और उसके परिवार के सदस्यों को स्वास्थ्य सुविधाएं भी मिलती हैं। एक नियत राशि तक इलाज में लगे खर्चे का भुगतान सरकार द्वारा किया जाता है। सेवानिवृत्त वेतन का एक हिस्सा हर महीने सरकार के पास जमा होता है। इस धनराशि का इस्तेमाल कर्मचारी के रिटायरमेंट पर किया जाता है। रिटायरमेंट के समय सरकारी कर्मचारी को एक बड़ी रकम एक मुश्त मिल जाती है। इसके अलावा उसे हर महीने पेंशन भी मिलता है। पेंशन राशि इतनी होती है कि बुढ़ापा आसानी से कट जाए।
प्राइवेट कंपनी की नौकरी। कई लोग निजी कंपनियों में काम करते हैं। कुछ प्राइवेट कंपनियाँ काफ़ी बड़ी होती हैं। इन कंपनियों द्वारा लगभग हर वो सुविधा दी जाती है जो सरकारी नौकरी में मिलती है। अस्थायी कर्मचारी तथा अस्थायी कर्मचारी। अस्थायी कर्मचारी को अक्सर अच्छी तनख्वाह मिलती है और उनकी नौकरी भी सुरक्षित रहती है, लेकिन अस्थायी अस्थायी कर्मचारी को ऐसी सुविधा नहीं मिलती है। अस्थायी कर्मचारी प्राइवेट कंपनियाँ और फैक्ट्रियों में अधिकतर लोग अस्थायी मजदूर होते हैं। इनमें से अधिकतर को काम के अनुसार पारिश्रमिक मिलता है। इसे समझने के लिए एक कपड़ा फैक्ट्री के मजदूर का उदाहरण लेते हैं। बच्चों, यह व्यक्ति कपड़ा फैक्ट्री में एक सिलाई मशीन पर काम करता है। इसका काम है कपड़ों की सिलाई करना। हर दिन वो 12 घंटे काम करता है, यानी 12 घंटे काम करता है। परिपाटी के अनुसार अधिकतर देशों में 8 घंटे काम करना होता है, यानी 8 आवर काम करना होता है। इससे अधिक घंटे काम करने से थकान होती है। इस व्यक्ति को काम तभी मिलता है जब फैक्ट्री के पास कपड़े का ऑर्डर आता है। इस आदमी को कई महीने बिना काम में, यानी बिना काम के बैठना पड़ता है। ऐसे में इसकी आय जीरो हो जाती है। ऐसी फैक्ट्रियों में बड़ी ही भयावह स्थिति यानी भयानक स्थिति होती है। काम करने की जगह तंग होती है, रोशनी कम आती है और ताज़ी हवा आने जाने का कोई रास्ता नहीं होता है। मजदूरी भी बहुत कम मिलती है। यदि कोई मजदूर शिकायत करता है तो उसे नौकरी से निकाल दिया जाता है। इन मजदूरों को सामाजिक सुरक्षा नहीं मिलती है, जैसे पेंशन, स्वास्थ्य सुविधा या छुट्टियाँ। दिहाड़ी मजदूर। दिहाड़ी मजदूरों की संख्या तो और भी अधिक है। जिन लोगों के पास कोई हुनर नहीं होता उन्हें दिहाड़ी मजदूर के रूप में काम करना पड़ता है। आपको कई शहरों में लेबर चौक मिल जाएंगे। यह वो जगह होती है जहाँ सुबह सुबह सैकड़ों मजदूर काम की तलाश में आकर बैठ जाते हैं। वे कोई भी काम करने को तैयार रहते हैं, कोई निर्माण स्थल पर काम हो या किसी ट्रक पर सामान लादना हो या नाली साफ करनी हो। इन मजदूरों को महीने के कुछ ही दिनों पर काम मिल पाता है। इनमें से अधिकतर दूर दराज एक इलाकों से काम की तलाश में आते हैं। शहरों में अत्यधिक किराया और रहने का खर्चा इनकी सीमित यानी सीमित आमदनी की कमर तोड़ देता है। इसलिए अपनी आय का बहुत छोटा हिस्सा ही ये बचत कर पाते हैं, जिसे वे अपने परिवार के पास गांव में भेज देते हैं। दुकानदार। शहरों में आपको तरह तरह की दुकानें दिखेंगी। कुछ दुकानें छोटी तो बहुत कुछ बहुत बड़ी होती हैं। अधिकतर दुकान का मालिक कोई व्यक्ति होता है। आजकल कुछ बड़ी कंपनियां ने पूरे देश में दुकानें की चेन खोल रखी है। छोटी दुकान में अधिकतर काम दुकान के मालिक और उसके परिवार द्वारा किया जाता है। बड़ी दुकान में इसके लिए कई कर्मचारी रहते हैं।
फेरी वाले, रेहड़ी वाले। बच्चों, जिन लोगों के पास अस्थायी दुकान नहीं होती है उन्हें रेहड़ी या फेरी वाले कहते हैं। वे ठेला गाड़ी पर या फुटपाथ पर अपनी दुकान लगाते हैं। एक रेहड़ी वाले का जीवन कठिन होता है। कई बार पुलिस वाले उन्हें खदेड़ कर भगा देते हैं। रेहड़ी पटरी वाले फुटपाथ और सड़कों पर जाम लगा देते हैं, जिससे आने वाले यानी आने जाने वालों को तकलीफ होती है। इसलिए कई लोग इनका विरोध भी करते हैं। हर आदमी को रोजगार का अधिकार है, इसलिए सरकार रेहड़ी वालों की समस्या पर विचार कर रही है। सरकार ये कोशिश कर रही है कि कुछ स्थानों को रेहड़ी वालों के लिए छोड़ दिया जाए। ये भी ध्यान दिया जा रहा है कि आम नागरिकों और रेहड़ी पटरी वालों में टकराव कम से कम हो। सेवा प्रदाता शहरों में सर्विस देने वाले कई लोग और संस्थाएं हैं। सर्विस देने वाला किसी माल को नहीं बेचता है, वो ग्राहकों के विभिन्न प्रकार की सेवाएं देता है। उदाहरण हजामत, courier, tuition, chartered account, doctor इत्यादि। बच्चों, अब हम इस चैप्टर से कुछ प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। तो पहला प्रश्न है, नीचे लेबर चौक पर आने वाले मजदूरों की जिंदगी का विवरण दिया गया है, इसे पढ़िए और आपस में चर्चा कीजिए कि लेबर चौक पर आने वाले मजदूरों के जीवन की क्या स्थिति है। लेबर चौक पर जो मजदूर रहते हैं उनमें से ज़्यादातर अपने रहने की अस्थायी व्यवस्था नहीं कर पाते हैं और इसलिए वे चौक के पास फुटपाथ पर सोते हैं या फिर के रात्रि विश्राम या रैन बसेरा में रहते हैं। इसे नगर निगम चलाता है और इसमें छह रुपया या एक बिस्तर का प्रतिदिन किराया देना पड़ता है। सामान की सुरक्षा का कोई इंतजाम न रहने के कारण वे वहां के चाय या पान बीड़ी वालों की दुकानों को बैंक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। उनके पास वे पैसा जमा करते हैं और उनसे उधार भी लेते हैं। वे अपने औजारों को रात में उनके पास हिफाजत के लिए छोड़ देते हैं। दुकानदार मजदूरों के सामान की सुरक्षा के साथ जरूरी पड़ने पर उन्हें कर्ज भी देते हैं। इसका आंसर है, लेबर चौक पर आने वाले मजदूरों के पास अस्थायी काम नहीं होता है। वे दिहाड़ी मजदूर होते हैं और विभिन्न तरह का काम करते हैं, जैसे मकान बनाने का काम करने वाले राजमिस्त्री, घरों में रंग पेंट करने वाले मिस्त्री, फर्नीचर का काम करने वाले मिस्त्री, प्लम्बर का काम करने वाले, वजन उठाने या खुदाई का काम करने वाले मजदूर इत्यादि। अस्थायी काम न होने के कारण गरीबी में जीवन व्यतीत करते रहते हैं। इनके रहने और खाने की कोई स्थायी व्यवस्था नहीं होती है और जिससे काम नहीं मिलता है उसे पूरा दिन लेबर चौक पर ही बैठे रहना पड़ता है और शाम को खाने के लिए उधार लेना पड़ता है। और जब कई दिनों तक लगातार काम नहीं मिलता है तो कभी-कभी भूखे पेट भी सोना पड़ता है। इनके साथ कार्य स्थलों पर अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता है। निश्चित समय से अधिक समय तक काम करवाया जाता है और सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम मजदूरी से कम मजदूरी दी जाती है। इस प्रकार इनका जीवन काफी कठिन होता है।
थर्ड प्रश्न है, एक अस्थायी और नियमित नौकरी अनियमित काम से किस तरह से अलग है? तो इसका आंसर है, एक अस्थायी और नियमित नौकरी करने वाले की एक निश्चित मासिक आय होती है। अस्थायी कर्मचारी होने के कारण विभिन्न प्रकार की सुविधाएं भी मिलती हैं, जैसे भविष्य निधि, छुट्टियां, परिवार के लिए चिकित्सा सुविधाएं, मकान या मकान का किराया इत्यादि। काम करने का निश्चित समय और घंटे निश्चित होते हैं, जबकि अनियमित कर्मचारी की मासिक आय निश्चित नहीं होती है। वह जितने दिन काम करता है उतने दिनों का पैसा मिलता है, कोई निश्चित छुट्टी नहीं होती है, किसी भी प्रकार की सुविधाएं नहीं मिलती है, काम समय और घंटे निश्चित नहीं होते हैं, काम की भी सुरक्षा नहीं होती है। फोर्थ प्रश्न है, सुधा को अपने वेतन के अलावा और कौन-कौन से लाभ मिलते हैं? तो इसका आंसर है, सुधा को वेतन के अलावा निम्नलिखित लाभ मिलते हैं। पहला है रविवार और राष्ट्रीय अवकाश छुट्टियां, सेकंड है वार्षिक छुट्टियां, थर्ड है परिवार के लिए चिकित्सा सुविधाएं और बीमार होने पर चिकित्सा अवकाश, फोर है भविष्य निधि की सुविधा।
आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें या फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।